अपनी संगति को सुधारिए साहब, आपकी ज़िंदगी अपने आप सुधर जाएगी। नमस्कार, जय हिंद। मैं हूं आपका दोस्त Kavi Aadi Ganesh, स्वागत करता हूं ग्रेड फर्स्ट हेतु हिंदी के अंदर जो हमारा पाठ्यक्रम चल रहा है, जिसके अंदर हमने जो एक प्रकरण है डायरी देख लिया, यहाँ पर हमने कहानी देख लिया, रिपोर्ताज देख लिया, ये सारी की सारी चीज़ें देख ली। और आज हम <coughs> देखेंगे कविता लेखन को। कविता क्या होती है, कविता के घटक कौन से होते हैं, कैसे कैसे कविता निर्माण होती है। यहाँ से चीज़ों को हम समझते हुए चलेंगे। चाहता तो मैं डायरेक्ट आपको नोट्स बना के बता देता, लेकिन कविता को समझना भी ज़रूरी है, ठीक है। तो जो जो ज़रूरी पॉइंट होंगे वो मैं अंडरलाइन करके आपको बताता चलूँगा कि यहाँ से ये सवाल है जो पूछा जा सकता है। निःशुल्क रूप से ग्रेड फर्स्ट और सेकंड के मेरे द्वारा यहाँ पर समर्पित भाव से तैयारी करवाई जा रही है। अगर ये मेरा प्रयास आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक किया करें, आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें सभी दोस्तों को, ताकि वो भी जुड़कर लाभ ले सके, अपना ये परिवार भी आगे बढ़ सके। और पहली बार देखने वाले सभी साथी सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, घंटे वाले निशान पर क्लिक करके, ताकि सूचना मिलती रहे। टेलीग्राम भी आप ज्वाइन कर लीजिए। मेरा टेलीग्राम चैनल का नाम है Kavi Aadi Ganesh हिंदी नाम से, जिस पर सात हज़ार नौ सौ से अधिक लोग जुड़ चुके हैं। यहाँ पर भी मैं सवाल, सूचना वगैरह डालता रहता हूँ, ठीक है। प्रारंभ करते हैं। देखिए, अब डाल लीजिए कविता लेखन। आज का अपना अगला प्रकरण है कविता लेखन ग्रेड फर्स्ट वालों के लिए। तो पहला सवाल यहीं से बन जाएगा, क्योंकि ये पुस्तक एनसीईआरटी के, तो कि कविता कोने में घात लगाए बैठी है, यह हमारे जीवन में किसी भी क्षण बसंत की तरह आ सकती है। कौन कहते हैं? जॉर्ज लुइस बोर्खेस, अर्जेंटीना के ये स्पेनिश लेखक है। इससे हमें कोई सरोकार नहीं है, बात इससे सरोकार है कि कविता कोने में घात लगाए बैठी है और ये हमारे जीवन में किसी भी क्षण बसंत की तरह जो आ सकती है। साहब कोने में बैठी है, हृदय कहीं इस प्रकार की संवेदना उमड़ी, कविता है जो आ जाएगी। जॉर्ज लुइस बोर्खेस ये कहते हैं, नोट कर लीजिएगा। अब इस अध्याय के अंदर हम क्या-क्या देखेंगे। पहली बात देखेंगे कविता क्या है, ठीक है। दूसरी बात देखेंगे कविता कैसे बनती है। तीसरी बात, कविता में शब्दों का चयन कितना महत्वपूर्ण होता है वो, कविता में बिंब और छंद का क्या कार्य है वो, कविता की संरचना और कविता के घटक। अंत तक जुड़े रहिएगा, यकीनन कविता वाला जो बिंदु है तैयार हो जाएगा आपके।
जो जो ज़रूरी बातें होंगी वही मैं बताता चलूँगा यहाँ पर, बाकी हम छोड़ते चलेंगे। देखिए, कविता के बनने की कहानी की हम बात करें, कविता कैसे बनने लगी, तो आपको पता है पुराने समय में माताजी, दादी और नानी की नानियाँ कहानियाँ सुनाया करते थे। लोरी के बोल में, खेतों के ढोल, बच्चों के खेल गीत, स्कूल में उनका पहला कदम, तोतली जबान से गीत दोहराता बच्चा, उनमें कुछ नए शब्द जोड़ता बच्चा, कविता की तरह ये जानी पहचानी दुनिया है जिसे हम सब जानते हैं। इस प्रकार से धीरे धीरे कविता है जो मन में घर करती है। आगे हम देखें फिर आगे कविता कहाँ से चलते, तो कविता के खेत खलियान, कविता के खेत खलियान, बाग बगीचे, चिड़िया, शेर, मोची, पानी, सूखा, गांव, नगर अपरिचित से लगने लगते हैं। इस अपरिचित दुनिया में गोते लगाने वाले आलोचक और कवियों को कविता कभी जादू लगती है तो कभी पहेली लगती है। कभी वो खेतों के विषय में सोचते हैं, कभी खलियान, कभी बाग बगीचे, कभी चिड़िया। तो इन पे जो इनके बारे में सोचते हैं तो इस दुनिया में अपरिचित दुनिया कौन सी, ये सबकी प्रकृति की। इसमें कवि जो कवि गोता लगाते हैं उनको कभी तो जादू सी लगती है, कभी पहेली सी लगती है, फिर वो कल्पना बिंब और कुछ वास्तविकता को लेकर कुछ गढ़ते रहते हैं। देखिए, वाचिक परंपरा के रूप में जन्मी कविता आज लिखित रूप में मौजूद है। पहले केवल बोली जाती थी, वाचिक रूप में थी, आज लिखित रूप में मौजूद है। और उसके साथ ही मौजूद है ये सवाल कि कविता क्या है। अब ध्यान में रखिएगा यहाँ से कि कविता क्या है। यद्यपि कविता की इस पहेली को बूझना जटिल प्रक्रिया समझना, सारी जटिलता के बावजूद कविता हमारी संवेदना के निकट होती है। कविता क्या होती है? हमारी संवेदना के निकट होती है। वह हमारे मन को छू लेती है, कभी-कभी झकझोर भी देती है। कविता के मूल में संवेदना है, राग तत्व है। ये संवेदना <coughs> माफ करें, ये संवेदना संपूर्ण सृष्टि से जुड़ने और उसे अपना बना लेने का बोध है। यह वही संवेदना है जिसे रत्नाकर डाकू को वाल्मीकि है जो बना दिया और कह उठे क्या कि माँ निषाद प्रतिष्ठाम तुम मगम मगम है, शाश्वती क्षमा है, यत् क्रौंच मिथुना देक मवधि काम मोहितम। अब देखिए यहाँ से आप नोट कर लीजिए कि कविता क्या है। तो कविता क्या है? कविता की इस पहेली को बूझना जटिल प्रक्रिया है। सारी जटिलता के बावजूद कविता हमारी संवेदना के निकट होती है। वह हमारे मन को छू लेती है, कभी-कभी झकझोर भी देती है। कविता के मूल में संवेदना है। लिख लीजिएगा इन पंक्तियों को यहाँ से। कविता के मूल में क्या है? संवेदना है, पूछा जा सकता है। ये राग तत्व है और यह संवेदना संपूर्ण सृष्टि से जुड़ने और उसे अपना बना लेने का बोध है। और ये संवेदना क्या है? संपूर्ण सृष्टि से जुड़ने का और उसे अपना बना लेने का ज्ञान है एक तरीके से। और यह वही संवेदना है, इस संवेदना के जरिए ही जो रत्नाकर डाकू थे उसको क्या है, वाल्मीकि है जो बना दिया गया।
तो यहाँ से दो सवाल बन जाएंगे। पहला, वाल्मीकि पहले क्या थे? डाकू थे, नाम था रत्नाकर डाकू। और ये पंक्तियाँ दे, दे दी, माँ निषाद प्रतिष्ठाम त्वमगमः शाश्वती समाहा, पंक्तियाँ किससे संबंधित है? तो वाल्मीकि भी आ सकता है और रत्नाकर डाकू भी आ सकता है। पहला सवाल यहीं से बन जाएगा। ठीक है, कविता का प्रारंभ यहीं से है जो माना जाता है। आगे की जो पंक्तियां हैं, सुमित्रानंदन पंत ने कहा है इसी को, क्या ये भी कई बार परीक्षा में साहित्य इतिहास की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण और यहाँ इस बिंदु की प्रकरण की दृष्टि से भी, कि वियोगी होगा पहला कवि, आह से उपजा होगा गान। कि कविता कैसे बनी होगी, कविता का जन्म कैसे हुआगा। तो पंत लिखते हैं कि वियोगी होगा पहला कवि, आह से उपजा होगा गान, और उमड़ कर आंखों से चुपचाप बही होगी कविता अनजान। तो पंक्तियाँ किसकी है? पंत साहब की है। कविता के जन्म के विषय में पंत ने क्या कहा, इस प्रकार से भी सवाल आ सकता है। या कविता के जन्म के विषय में पंत की पंक्तियाँ हैं, तो वहाँ पर पहली पंक्ति देखकर कुछ और देखकर पूछा जा सकता है। ठीक है, अब आगे देखिए, आगे हम बात करें तो सवाल ये उठता है कि जो वस्तु हमारे निकट है उसे हम उसी तरह क्यों नहीं कह पाते। कि हमारे सामने की गाय जा रही है, चिड़िया चहचहा रही, कि जो हमारे सामने है हम उसी तरह उसे क्यों नहीं कह पाते। जैसे कवि कहता है, जहाँ तक कविता लेखन का सवाल है इस संबंध में दो मत मिलते हैं। अब कविता लेखन के संबंध में दो मत कौन से मिलते हैं? पहला मत तो यह मिलता है, एक तो यह कि कविता रचने की कोई प्रणाली सिखाई या बताई है जो नहीं जा सकती। तो नोट कर लीजिए, कविता लेखन के दो मत मिलते हैं। नोट कर लीजिए, कविता लेखन के, कविता लेखन के दो मत मिलते हैं, दो मत। पहला मत लिख के उसमें लिख लीजिए ये एक तो ये बात कि कविता रचने, कविता सृजन की जो प्रणाली है सिखाई या बताई नहीं जा सकती। लेकिन यह भी सच्चाई है कि पश्चिम के कुछ विश्वविद्यालयों में और अब अपने यहाँ भी कहीं-कहीं काव्य लेखन के बारे में विद्यार्थियों को बाकायदा ट्रेनिंग दी जाती है, प्रशिक्षण जो दिया जाता है। सवाल ये भी है कि जैसे कि चित्रकला हो गई, संगीत कला हो गई, नृत्य कला हो गई आदि तो सिखाई जा सकती है, तो फिर कविता क्यों नहीं सिखाई जा सकती? ठीक है, अब देखिए क्यों नहीं सिखाई जा सकती, आगे समझते हैं। तो जैसे ही आप इन सवालों का सामना करेंगे ना, तो कविता का जादू है जो खुलने लगेगा। यह वह संसार है जो आपको संभवतः एक कवि न बना पाए, लेकिन अच्छा भावुक या सहृदय पाठक जरूर बना देगा। यहाँ से नोट कर लीजिए, यह वह संसार है, यह वह संसार है। यहाँ कौन सा संसार है? कविता का संसार की बात करें तो कविता का संसार वो संसार जो आपको हो सकता है इस प्रशिक्षण के दौरान एक कवि तो न बना पाए, कविता सृजन वाला गुण तो नहीं आपके अंदर से निकाल पाए, क्योंकि कविता कहा जाता है कि जन्मजात होती है, माँ सरस्वती की कृपा ये। लेकिन अच्छा भावुक और सहृदय पाठक जरूर बना देगा आपको। कविता की बारीकियों से गुजरना उसे दोबारा रचे जाने के सुख से कम नहीं होगा। दरअसल एक अच्छी कविता आमंत्रित करती है बार बार पढ़े जाने के लिए। तो ये सवाल भी ध्यान में रखना, नोट कर लीजिए। एक अच्छी कविता आमंत्रित करती है, ये सवाल आ गया और नीचे विकल्प दे देंगे, बार बार पढ़े जाने के लिए, कुछ कुछ शास्त्रीय संगीत की तरह जब तक आप उससे दूर हैं आपको रहस्यमयी लगेगी, आपको रहस्यमय लगेगी और करीब जाते हुए उसे बार बार और देर तक सुनने को है जो जी चाहेगा आपको कविता को। अच्छी कविता आपसे सवाल करती है, सुने और पढ़े जाने के बाद भी वह बची रहती है। आगे इंपॉर्टेंट फैक्ट आएंगे कविता से संबंधित, जिनको आप नोट, जिनको आपको नोट करना तो परीक्षा में वहाँ से सवाल जरूर पूछा जाएगा अगर कविता का आया तो। आपकी स्मृति में बार बार सोचने के लिए वापस चलते हैं पहले सवाल पर कि कविता अन्य कलाओं की तरह सिखाई क्यों नहीं जा सकती। तो आप जानते हैं कि चित्रकला में तो रंग होते हैं, कूची होती है, कैनवास होता है, संगीत में स्वर होते हैं, ताल होते हैं, वाद्य होते हैं, इन सब की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन कविता साहब ऐसी कला है जिसमें किसी बाह्य उपकरण की मदद नहीं ली जा सकती। कवि की एक कठिनाई ये भी होती है कि उसे भाषा के उन्हीं उपकरणों से काम लेकर कुछ विशेष रचना होता है जो विभिन्न विषयों जैसे कि भूगोल, अर्थशास्त्र एवं हमारे दैनिक जीवन का माध्यम है। वह अपनी इच्छा अनुसार शब्दों को जुटाता है और उसे लय से जो गठित करता है। तो कविता एक ऐसी कला है जिसमें किसी बाह्य उपकरणों की मदद नहीं ली जा सकती। ध्यान में रखना इस पंक्ति को। अब देखिए, कविता की अनजानी दुनिया का सबसे पहला उपकरण है शब्द। नोट कर लीजिए, इस बात को आप नोट कर लीजिए, परीक्षा में सवाल पूछा जा सकता है कविता की अनजानी दुनिया का सबसे पहला उपकरण क्या है? तो सबसे पहला उपकरण कविता के लिए क्या है? शब्द है। और शब्दों से मेलजोल कविता की पहली शर्त है। ये भी पंक्ति नोट कर लीजिए। कविता की पहली शर्त क्या है? शब्दों से मेलजोल। कविता की पहली शब्द क्या है? छंद बंद तू कर बाद में आएंगे, लेकिन शब्दों से मेलजोल ये कविता की पहली शर्त है। इस संबंध में अंग्रेजी कवि डब्ल्यू एच ऑडन ने भी यही कहा है। <coughs> नोट कीजिए, डब्ल्यू एच ऑडन ने यह कहा है कि प्ले विद द वर्ड्स, कि शब्दों के साथ खेलिए, यानी आरंभ में शब्दों से खेलना सीखें। ये कथन पूछा जा सकता है साहब डब्ल्यू एच वर्ड का कि play the play with words किसने कहा? डब्ल्यू एच ऑडन ने, यानी कि शब्दों से खेलना सीखें, ये किसने कहा? ये तो ये भी पूछा जा सकता है डब्ल्यू एच ऑडन। हिंदी और अंग्रेजी दोनों में दिया जा सकता है।
इसी को एक और उदाहरण से हम स्पष्ट करते हैं, समझते हैं क्या। निशा निमंत्रण यहाँ पर कविता दी गई हस्तलिखित, किसकी है कमेंट करके बताना। इसी को एक उदाहरण से स्पष्ट किया जाए कि कल्पना करो आपकी, आप स्कूल के एक बच्चे हो, कक्षा में बैठे हो, सभी सहपाठी आपसे परिचित हैं, ऐप माफ़ कीजिए अपरिचित है, अनजान है। जैसे ही आप खेल के मैदान पहुंचते हैं तो वे सारे अपरिचित विद्यार्थी आपके क्या बन जाते हैं, मित्र बन जाते हैं। तो शब्दों के साथ भी ऐसा ही होता है। कविता की रचना कैसे क्या होती है, शब्दों के साथ भी ऐसा ही होता है। शब्दों से खेलना, उनसे मेलजोल बढ़ाना, शब्दों के भीतर सदियों से जो अर्थ <coughs> अर्थ छिपा है उसकी परतों को खोलना है। एक शब्द अपने भीतर कई अर्थ छिपाए रहता है। कुछ कुछ इंटरनेट की तरह, इंटरनेट से जुड़ना ज्ञान विज्ञान की नई दुनिया से जुड़ना होता है। शब्दों से जुड़ना कविता की दुनिया में प्रवेश करना। नोट कर लीजिए, इंटरनेट से जुड़ना तो ज्ञान विज्ञान की दुनिया से जुड़ना, लेकिन शब्दों से जुड़ना है तो शब्दों से जुड़ना हो जाएगा कविता की दुनिया में प्रवेश करना। पूछा जा सकता है ऐसे बनाकर सवाल। आपने देखा होगा कि बच्चे खेल खेल में गीत रच डालते हैं। दरअसल रचनात्मक रचनात्मकता सबके अंदर होती है, उसे तराशने की ज़रूरत होती है। तुकबंदी के प्रयास में धीरे धीरे उनकी रचनात्मकता आकार लेने लगती है, बाहर आने लगती है। तो बचपने की बातों में करें तो कि घो घो रानी कितना पानी, अथवा अकड़ बकड़ बम्बे वो अस्सी नब्बे पूरे सौ, सौ में लगला सौ में लागा धागा चोर निकल कर भागा। ये बचपन की तुकबंदियाँ। ऊपर मैंने पूछा निशान निमंत्रण किसकी, तो हरिवंश राय बच्चन साहब की यहाँ पर ये दे रखी है। चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ और कविता के विषय में जानते हैं। ये अब देखिए इस पाठ के अंदर कविता वाले प्रकरण में ये कुछ कविताएं दी गई है, तो इन कविताओं को विशेष तौर से ध्यान में रखिएगा। ये पंक्तियां देकर सीधा सीधा सवाल है जो पूछा जाएगा, पूछा जा सकता है। साहित्य इतिहास की दृष्टि से भी ये क्या, साहित्य इतिहास की दृष्टि से भी ये क्या हो जाएगी, महत्वपूर्ण हो जाएगी, क्योंकि जो किताबों में पंक्तियां आती है अक्सर वही उठा ली जाती है। बड़े कवियों ने शब्दों से खेलने का सार्थक प्रयास किया। देखिए, अगर कहीं मैं तोता होता, तोता होता तो क्या होता, तोता होता, रघुवीर सहाय। ध्यान रखना, अगर कहीं मैं तोता होता, तोता होता तो क्या होता, पंक्तियां किसकी है, रघुवीर सहाय की। ये शब्दों का प्रारंभिक जोड़ तोड़ है इनका। शमशेर बहादुर लिखते हैं क्या, वाह जी वाह, हमको बुद्धू ही निरा समझा है, हम समझते ही नहीं जैसे कि आपको बीमारी है। आप घटते हैं तो घटते ही चले जाते हैं और बढ़ते हैं तो बस यानी कि बढ़ते ही चले जाते हैं। दम नहीं लेते हैं जब तक कि बिल्कुल ही गोल न हो जाएं, बिल्कुल गोल। यह मरज आपका अच्छा ही नहीं होने में। शमशेर बहादुर, हमको बुद्धू ही निरा समझा है, किसकी पंक्ति है? शमशेर बहादुर की, पूछा जा सकता है।
आगे समझते हैं। ऊपर काव्यांश दिए गए, कवि ने शब्दों और ध्वनि से खेलने का क्या किया, यहाँ पर प्रयास किया मात्र। और खेल खेल में ही जो ये प्रयास किया गया है, इस प्रयास द्वारा अर्थ के नए आयाम हैं जो खुलते हैं। शब्दों का जो ये खेल है धीरे धीरे ऐसी दुनिया में आपको ले जाता है जहाँ रिदम आ जाती है, लय आ जाता है और एक व्यवस्था हो जाती है। और यही प्रवृत्ति आगे चलकर शब्दों को ठीक ठीक रखकर अर्थ के खेल, अर्थ के खेल खेलना जो सिखा देती है। यानी शब्दों के खेल से शुरू हुई कविता के रचने की कहानी शब्दों की व्यवस्था तक आ जाती है। तो कविता क्या हो गई, शब्दों के साथ खेलना शुरू करते हुए शब्दों की कहानी को व्यवस्थित रूप से रचना कविता हो जाएगी। उदाहरण के लिए हम देखें धूमिल की कविता मोचीराम की कुछ पंक्तियाँ। तो ये धूमिल की कविता है, मोचीराम की कुछ पंक्तियाँ देखिए यहाँ पर कि चोट जब पैसे पर पड़ती है तो कहीं न कहीं एक चोर कील दबी रह जाती है, जो मौका पाकर उभरती है और अंगुली में है जो गड़ती है। धूमिल की रचना है। तो इन पंक्तियों में आपने समझ लिया होगा कि पैसे पर चोट यानी उचित मेहनताना न मिलना और उपेक्षा के भाव पर बल है। तो इन पंक्तियों की संरचना को बदल देने पर अर्थ भी है जो बदल जाएगा। ठीक है बात। आगे देखिए, इधर राखी कविता है। पड़ती है पैसे पर चोट जब तो चोर कील कहीं न कहीं एक रह जाती है दबी और उभरती है मौक जो मौका पाकर और गड़ती है अंगुली में। अब इन पंक्तियों की संरचना बदल देने से क्या चोट पर अधिक बल हो गया है, पैसे की चोट पर कम हो गया है। पड़ती है पैसे पर चोट जब, जबकि ऊपर की पंक्तियों में पैसे की चोट पर अधिक बल, यानी कि शब्दों का खेल है, शब्दों का ऊपर नीचे करके कुछ भी है जो अर्थ की <coughs> निकाल सकते हो। तो इसी तरह दोनों कविताओं के रेखा के शब्दों पर ध्यान दें और सोचेंगे वाक्य संरचना का कविता में कितना है जो महत्व है। तो कविता के अंदर वाक्य संरचना का बहुत महत्वपूर्ण रोल है। यहाँ से सवाल बनने प्रारंभ हो जाएंगे। और कविता में शब्दों के पर्याय नहीं होते हैं, यानी कि जो शब्द रखोगे आप तो उसी से उसका कुछ विशेष अर्थ निकलेगा, तुकबंदी बनेगी। समझ गए बात? यानी कि जैसे कि इन पंक्तियों में देखें शुरुआत में पहली पंक्ति में क्या चोट है, इस चोट की जगह अगर मार शब्द रख दें तो कविता का भाव है जो बदल जाएगा। और चोट शब्द मोची के संदर्भ में भी एक अलग है जो यानी हथौड़े की चोट अर्थ है जो रखता है। अब बिंब और छंद की हम बात करते हैं। कुल मिलाकर कविता के बारे में कहें कि कविता क्या है तो साहब छंदों के नियमों से युक्त रचना कविता कहलाती है। छंदों के नियमों से, सिद्धांतों से जुड़ी हुई व्यवस्था जो है वो कविता कहलाती है। और कविता लिखने के कुछ बातें होती है, व्यवस्था क्रम होता है, उनका आपको ध्यान रखना होता है। बिंब और छंद की हम बात करें कविता में, यानी आंतरिक लय। बिंब और छंद से तात्पर्य क्या? आंतरिक लय, लयबद्ध रूप से प्रवाह बढ़ता रहेगा। तो कविता को इंद्रियों से पकड़ने में सहायक, कविता को इंद्रियों से पकड़ने में सहायक होते हैं क्या? बिंब और छंद। हमारे पास दुनिया को जानने का एकमात्र सुलभ साधन इंद्रियां ही है। सवाल ध्यान में रखना, बिल्कुल साधारण सी पंक्ति पूछा जा सकता है। दुनिया को जानने का एकमात्र सुलभ साधन क्या है? इंद्रियां ही है। बाह्य संवेदनाएं मन के स्तर पर बिंब के रूप में बदल जाती है। बाहर की जो संवेदनाएं मन के स्तर पर बिंब के रूप में <coughs> एक आकार के रूप में बदल जाती है। कुछ विशेष शब्दों को सुनकर अनायास मन के भीतर कुछ चित्र कौंध जाते हैं, बिंब से बन जाते हैं। ये स्मृति चित्र ही शब्दों के सहारे कविता का बिंब निर्मित करते हैं। तो कविता का बिंब निर्मित कौन करते हैं साहब? स्मृति चित्र ही शब्दों के सहारे कविता का बिंब निर्मित करते हैं। पंक्तियां देख लीजिए, ऊपर वाली आपने ये निराला की है ही ऊपर कविता। सुमित्रा नंदन पंत की कविता संध्या के बाद की पंक्तियां हैं ये। किसकी है? संध्या के बाद की पंत की। तो पंक्तियां ध्यान में रखना और पंत को ध्यान में रखना। तट पर बगुलों से वृद्धाएं विधवाएं जप ध्यान में मगन, और मंथर धारा में बहता जिनका अदृश्य गति अंतर रोदन। तो मगन रोदन इस प्रकार <coughs> से पंत ने ये जोड़ा है। अब ये आप देखोगे बगुलों से वृद्धाएं तो अपने आप स्मृति में चित बिंब प्रकट होंगे, चित्र से देखेंगे। विधवाएं जप ध्यान में मगन तो आपको लगे कोई जप कर रहा है, ध्यान कर रहा है, अपने आप चित्र बन जाएंगे। तो इन पंक्तियों में जैसे कि नीचे भी लिखा है, बगुलों से वृद्धाएं विधवाएं पढ़कर आपकी स्मृति में क्या आया? बगुले का आकार, उसकी सफ़ेदी, वृद्ध विधवाओं के घुटे हुए सिर के कारण गर्दन का आकार तथा उसके सफ़ेद वस्त्र एकाकार है जो हो जाते हैं। ये सारे के सारे आपको नजर आने लगते हैं। ये चीज़ें नोट करने लायक होगी अब यहाँ पर। तो पंत ने कविता के लिए क्या चित्र भाषा की आवश्यकता पर बल दिया है कि भाषा शैली ऐसी हो। तो नोट कर लीजिए इस लाइन को। पंत ने कविता के लिए किसकी आवश्यकता पर बल दिया है? तो सुमित्रा नंदन पंत ने कविता के लिए चित्र भाषा की आवश्यकता पर बल दिया। किस भाषा की? चित्र भाषा की आवश्यकता पर। सवाल पूछा जा सकता है साहब, क्योंकि चित्रों या फिर बिंबों का प्रभाव मन पर क्या पड़ता है? अधिक पड़ता है। दृश्य बिंब अधिक बोधगम्य होते हैं क्योंकि देखी हुई हर चीज़ हमें प्रभावित करती है। कविता की रचना करते समय शुरुआत में धीरे धीरे दृश्य और श्रव्य बिंबों की संभावना तलाश करनी चाहिए। ये बिंब सभी को आकृष्ट करते हैं, इसलिए किसी विचारक ने कहा है कविता ऐसी चीज़ है जिसे पांच ज्ञानेंद्रियों स्पर्श, स्वाद, दृश्य, घ्राण और श्रवण रूपी पांच उंगलियों से पकड़ा जाता है। तो ये पंक्ति देखकर पूछ ले, पूछा जा सकता है किसके विषय में है, तो ये कविता के संबंध में कही गई है। जिस कवि में जितनी बड़ी ऐन्द्रिक पकड़ होगी वह उतनी ही प्रभावशाली कविता रचने में समर्थ हो पाता है। मतलब आप कविता रचो और सामने वाले सुनने वालों को, पढ़ने वाले को मज़ा नहीं आए तो फिर वो कविता का उतना असर नहीं होता है। यहाँ पर देखिए, ये नोट कर लीजिएगा, कविता में बिंबों का विशिष्ट महत्व है और प्राकृतिक दृश्यों को सजीव एवं सचेतन बिंब के रूप में प्रस्तुत करने की शैली को मानवीकरण कहते हैं। मानवीकरण अलंकार की परिभाषा हो गई यहाँ पर। बीती विभावरी जागरी अंबर पनघट में डुबो रही और तारा घट उषा नागरी। तो मानवीकरण का ये मानवीकरण अलंकार का यहाँ पर ये उदाहरण भी हो जाएगा आपके। तो देखिए, इन किताबों को पढ़ने का यही फ़ायदा है, कुछ कुछ ऐसी चीज़ें भी मिल जाती है जो अन्य पाठ्यक्रम को भी कवर कर लेती है अपने। अब बात करते हैं छंद की। बिंब तो हो गया, छंद की बात करें यानी आंतरिक लय, तो कविता का अनिवार्य तत्व है। छंद क्या है? कविता का अनिवार्य तत्व है। मुक्त छंद की कविता लिखने के लिए भी अर्थ की लय का निर्वाह जरूरी है। आप कि भाई किसी छंद का प्रयोग नहीं करेंगे हम तो मुक्त छंद में लिखेंगे, अतुकांत लिखेंगे, लेकिन उसके लिए भी अर्थ की लय का होना जरूरी है। कवि को भाषा के संगीत के पहचान होनी चाहिए। नागार्जुन की बादल को घिरते देखा है, तो बादल को घिरते देखा पूछ ले किसकी है? नागार्जुन की है। इस कविता को देखें तो यहाँ मात्रा की गणना के अनुसार कोई विशेष छंद नहीं है, लेकिन संगीतात्मकता, लयात्मकता है। इसी तरह धूमल की कविता मोचीराम ऊपर हमने देखी तो छंद नहीं है, लेकिन अर्थ का अपना भीतरी भीतरी छंद निरंतर मौजूद है। कविता देख लीजिए। बाबूजी सच कहूँ मेरी निगाह में न कोई छोटा है न कोई बड़ा है, मेरे लिए हर आदमी एक जोड़ी जूता है जो मेरे सामने मरम्मत के लिए खड़ा है। तो कविता के उपयुक्त सारे जो घटक हैं परिवेश से संदर्भ से परिचालित होते हैं, यानी कि अतुकांत होते हुए भी <coughs> शब्दों का तुकांत सा एक प्रवाह है जो देखने को मिल रहा है। नागार्जुन की एक छोटी सी कविता अकाल और उसके बाद भी आपने देखा होगा, परिवेश गांव का है, बिंब देखने को मिलेगा। कविता के संदर्भ में अकाल और उसके बाद का परिवर्तन है। कविता की भाषा, संरचना, बिंब, छंद सब उसी के इर्द गिर्द घूमते रहते हैं। तो अकाल और उसके बाद किसकी कविता? नागार्जुन की, ये ध्यान में रखना आप। तो कई दिनों तक चूल्हा रोया चक्की रही उदास, कई दिनों तक कानी कुतिया सोई उनके पास, कई दिनों तक लगी भीत पर छिपकलियों की गश्त, कई दिनों तक चूहों की चूहों की भी हालत रही शिकस्त। दाने आए घर के अंदर कई दिनों के बाद, धुआं उठा आंगन से ऊपर कई दिनों के बाद, चमक उठी घर घर की आंखें कई दिनों के बाद, कोयल ने खुजलाई पाखें कई दिनों के बाद। ये कविता तो इसलिए पढ़ा दे रहा हूँ, थोड़ी सी रोचकता बने रहे आपके लिए, बाकी सीधा भी आप आगे चल सकते हैं। कविता वाला ये प्रकरण अंत की हो रहा है। तो यहाँ पर अकाल आया और उसके बाद जो ये कहानी है इसमें परिवर्तन को कवि ने संगीत सांगीतिक व्यवस्था के भीतर है जो केवल कुछ संकेतों के द्वारा प्रकट कर दिया, संगीतात्मक है जो बना दिया इसको। ठीक बात। अब आगे हम देखते हैं इंपॉर्टेंट चीज़ ये तो यही है। आगे देखिए यहाँ पर, यहाँ पर ऊपर कोई विशेष बात नहीं, उसी कविता का जिक्र है। ये सारी की सारी चीज़ें नोट कर लीजिए, लिख लीजिए आप कविता के प्रमुख घटक। परीक्षा में सीधा सीधा सवाल पूछा जाएगा यहाँ से, अगर कविता का सवाल आया तो। पहला घटक क्या है? कविता भाषा में होती है, इसलिए भाषा का सम्यक ज्ञान जरूरी है। नोट कर लीजिएगा एज it is सारे इन कविता के प्रमुख घटकों को आप कवि ऊपर समझ लिया कविता क्या कैसे होती है। <coughs> अब घटकों में कविता भाषा में होती है, इसलिए भाषा का सम्यक ज्ञान जरूरी है। दूसरा, भाषा शब्दों से बनती है, शब्दों का एक विन्यास होता है जिसे वाक्य कहा जाता है। भाषा प्रचलित एवं सहज को पर संरचना ऐसी कि पाठक को नहीं लगे। शब्द वही होंगे, भाषा वही होगी, लेकिन इस प्रकार से गढ़ा जाएगा कि कुछ नया लगेगा। कविता में संकेतों का बड़ा महत्व होता है, इसलिए चिन्हों, ये कोमा हो गया, विस्मयादिबोधक हो गया, खड़ीपाई हो गई, यहाँ तक कि दो पंक्तियों के बीच का खाली स्थान भी कुछ कुछ कह रहा होता है। वाक्य गठन की जो विशिष्ट प्रणालियाँ होती है उन्हें शैली कहा जाता है। तो वाक्य गठन की विशिष्ट प्रणालियाँ कहलाती है शैली, इसीलिए विभिन्न काव्य शैलियों का क्या है, ज्ञान भी जरूरी है। अगला घटक देखिए, तो इस घटक में यह है कि छंद के अनुशासन की जानकारी से होकर गुजरना एक कवि के लिए जरूरी है। छंद के अनुशासन से जानकारी से छंद का ज्ञान होना बहुत जरूरी है साहब कविता के लिए, तभी आंतरिक लय का निर्वाह है जो संभव हो पाएगा। कविता छंद और मुक्त छंद दोनों में होती है। छंदोबद्ध कविता के लिए छंद के बारे में बुनियादी जानकारी आवश्यक है ही, मुक्त छंद में लिखने के लिए भी इसका ज्ञान जरूरी है। अगला घटक है, कविता समय विशेष की उपज होती है और उसका स्वरूप समय के साथ साथ बदलता रहता है। अतः किसी समय विशेष की प्रचलित प्रवृत्तियों की ठीक ठीक जानकारी भी कविता की दुनिया में प्रवेश के लिए आवश्यक है। कम से कम अगला घटक, कम से कम शब्दों में अपनी बात कह देना और कभी-कभी तो शब्दों या वाक्यों के बीच कुछ अनकही जगह छोड़ देना कवि की है जो ताकत बन जाती है साहब। यह आखिरी घटक और ध्यान में रख लीजिए। मोटे तौर पर हम बात करें तो बुनियादी जानकारी कविता की दुनिया में प्रवेश के लिए ज़रूरी है, पर सौ बात की एक बात यह है कि सारी तैयारी हो कविता रचने के लिए, जिन चीज़ों को देख रचने के लिए चीज़ों को देखने की नवीन दृष्टि या नए को पहचान और प्रस्तुत करने की कला न हो तो काव्य लेखन संभव नहीं है। आपकी मनोमस्तिष्क में कुछ नया क्रिएट करने की है जो दृष्टि होनी चाहिए। सामने कुछ दिखाई दे रहा है, आमजन को कुछ नॉर्मल सी चीज़ दिखाई दे रही पड़ी, लेकिन वहीं आपको उसी के अंदर आपकी दृष्टि में कुछ वहीं से कुछ नया निकल रहा है तो आप कविता रच सकते हो। भारतीय विचारकों ने इसी को प्रतिभा कहा है।
तो भारतीय विचारकों ने प्रतिभा किसको कहा है? देखने की नवीन दृष्टि या नए को पहचाने और प्रस्तुत करने की कला न हो तो काव्य लेखन संभव नहीं। मतलब नया देखने की कला और नए को पहचानने की जो दृष्टि है वो प्रतिभा। यह प्रतिभा प्रकृति प्रदत्त होती है। नीरज साहब ने भी कहा है, गोपाल दास नीरज साहब जिन्होंने बहुत सारे गीत लिखे हैं, स्वर्गवासी हो गए, कि मानव होना भाग्य है लेकिन कवि होना सौभाग्य है। और हर आदमी में किसी न किसी रूप में मौजूद होती है। किसी नियम या सिद्धांत के अनुसार इसे पैदा नहीं किया जा सकता। निरंतर अभ्यास और परिश्रम के द्वारा विकसित अवश्य किया जा सकता है। जहाँ तक कविता का सवाल है, शब्दों का चयन, उसका गठन और भावानुसार लयात्मक अनुशासन वे तत्व हैं जो जीवन के अनुशासन के लिए भी जरूरी है। भाषा सीखने में तो मददगार है ही। कविता की ये कुछ ऐसी विशेषताएं हैं जो कविता रचना भले न सिखाए, लेकिन इन्हें जानना कविता को रचने का मज़ा दे सकता है और कविता को सराहने का सुख भी। साथ ही शब्दों की दुनिया में प्रवेश, उन्हें खेलना विद्यार्थी की रचनात्मक शक्ति और ऊर्जा को बाहर लाने में है जो अद्भुत निभा सकते हैं। अब देखिए ये सारे की सारी चीज़ें हैं जो अपने थी आगे तो सवाल है। तो समझ गए आप कविता को क्या कि छंदों के नियम से युक्त कविता रचना कहलाती है, छंदों से युक्त रचना कविता कहलाती है। और इसमें कुछ चीज़ों को ध्यान में रखना होता है, जैसे कि इन घटकों की हमने बात की थी कि सबसे पहले क्या बात की, कविता लेखन के लिए सर्वप्रथम भाषा का जो सम्यक ज्ञान है वो होना जरूरी है। भाषा सदैव शब्दों से बनती है। कविता में समुचित शब्दों का प्रयोग किया जाना आवश्यक होता है। शब्दों का गठन हो गया, उसका चयन हो गया और भावानुसार लयात्मक अनुशासन, ये कविता लेखन के जो प्रमुख तत्व है जो माने गए। जो जो प्रमुख घटकों की हमने बात की ये अभी यहाँ पर ये सारी की सारी चीज़ें हैं जो आप ध्यान में रखना साहब घटक या तत्व हम कह सकते हैं। इन सभी के द्वारा है जो कविता का सृजन होता है। और यहीं से सवाल, अगर कविता का सवाल आएगा तो यहीं से आएगा, या ऊपर मैंने कुछ कविताएं बताई, कुछ कथन बताए एक दो, वहाँ से पूछ लिया जाएगा। तो ये टॉपिक होता है कंप्लीट। लाइक कर दीजिए वीडियो को, अच्छे से समझ आ गया तो शेयर कर दीजिए। पहली बार देखने वाले साथी चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक कर लीजिए। जय हिंद, फिर मिलता हूँ।